भैया नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे उड़द की फसल में पहला खाद कब देना चाहिए और कितनी मात्रा में डालना चाहिए। इस वीडियो में आपको उड़द की फसल में पहले खाद के बारे में पूरी जानकारी मिलेगी। तो दोस्तों, आप हमारा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें ताकि उड़द की फसल में पहले खाद के बारे की संपूर्ण जानकारी आपको समझ में आए। दोस्तों, उड़द साठ से सत्तर दिन में पककर तैयार होने वाली एक फसल है। दोस्तों, उड़द दाल वाली फसलों के अंतर्गत आती है। इसमें आपको राइजोबियम जड़ों में मौजूद होता है, इससे आपको यूरिया की आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन दोस्तों, कुछ समय पर आपको यूरिया की ज़रूरत भी होती है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं उड़द की फसल में पहले खाद के बारे में। अगर दोस्तों आपने उड़द की जब बुआई की थी उस समय पर खेत की अकई जुताई करते समय अगर आपने कुछ खाद का प्रयोग किया है तो आपको पहले खाद देने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन कुछ किसान भाई लोग बुआई के समय खेत की तैयारी करते समय कुछ भी खाद नहीं डालते हैं, उस समय पर उनको कुछ खाद देने की आवश्यकता होती है। तो दोस्तों, और अनेक किसान भाई लोग जब उड़द की बुआई करते हैं उस समय पर डीएपी या एसएसपी का प्रयोग भी करते हैं। अगर किसान भाई लोग आपने अगर खेत की बुआई के समय डीएपी या एसएसपी का प्रयोग कर लिया है तो आपको उड़द में किसी भी प्रकार का खाद डालने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन किसी भी किसान भाई लोग ने अगर ये दोनों खाद यानी डीएपी या एसएसपी का प्रयोग अपनी फसल में नहीं किया है तो उनको जब उनके उड़द की फसल 25 से 30 दिन की अवस्था में हो जाती है तब उनको उड़द की फसल में पहले खाद का प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों, पहले खाद के रूप में किसान भाई लोगों को 20 से 25 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से यूरिया का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों इस समय पर पौधे को वेजिटेटिव ग्रोथ की आवश्यकता होती है। यूरिया में छियालीस परसेंट नाइट्रोजन होता है जो कि पौधे में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को बढ़ाता है, जिससे कि पौधा अच्छी तरह से ग्रोथ करता है, अच्छी तरह से भोजन बनाता है, जिससे कि पौधे में अच्छी तरह से फुटान भी आता है। तो दोस्तों इस समय पर आपको पहली खाद के रूप में आपको यूरिया का प्रयोग करना चाहिए। मात्रा 20 से 25 किलोग्राम प्रति एकड़ लेना चाहिए। दोस्तों वीडियो में बताई हुई जानकारी कैसी लगी, कुछ सुझाव बाकी रहा हो तो हमें कमेंट करके अवश्य बताइए। धन्यवाद। जय जवान जय किसान।